Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, आज के इस पर्टिकुलर वीडियो से हम लोग योस्ट प्लगइन के ऊपर इन डेप्थ कोर्स जो है वो स्टार्ट करने जा रहे हैं। गाइस, वर्डप्रेस SEO की बात हो और योस्ट की बात ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। काफी पावरफुल प्लगइन है ये, बहुत सारे लोग इसको यूज करते हैं। बट अगर आप एक बिगिनर हैं, आपने अभी ब्लॉगिंग शुरू करी या आपकी कोई Website है वर्डप्रेस प्लेटफॉर्म के ऊपर और आप SEO करना चाहते हैं तो आपको Yoast Plugin जो है वो इंस्टॉल करना पड़ेगा। और भी बहुत सारे प्लगइन्स हैं आज के टाइम में अवेलेबल हैं जो योस्ट जैसा ही काम कर सकती है। हम उसकी बाद में बात करेंगे क्योंकि ये वाली जो सीरीज है, प्लेलिस्ट है, ये कंप्लीटली योस्ट के ऊपर है। तो यहाँ पर हम लोग केवल Yoast Plugin की बात करेंगे। अभी मैं Yoast Plugin को किसी दूसरी प्लगइन से कंपेयर नहीं करने जा रहा हूं, तो आप इस चीज को समझ लीजिएगा स्टार्टिंग में ही। तो Yoast Plugin को जब आप अपनी Website के ऊपर या ब्लॉग के ऊपर इंस्टॉल करने जाएंगे तो आपके सामने दो ऑप्शंस होंगे। एक तो ये कि क्या मैं योस्ट का जो Free वर्जन है उसको यूज करूं या मैं योस्ट का प्रीमियम वर्जन जो है, पेड वर्जन जो है उसको यूज करूं। दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं, क्या प्रीमियम वर्जन यूज करने से हमारी Website जल्दी रैंक हो जाएगी, क्या उसके अंदर बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो वास्तव में हमें स्टार्टिंग में ही जरूरत पड़ जाएगी हमारी Website के लिए। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके दिमाग में आएंगे अगर आपकी Website है और योस्ट को आप यूज करना चाह रहे हैं। तो आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग सबसे पहले इसी चीज को एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे कि योस्ट की जो Free प्लगइन है वो किस तरीके से डिफरेंट है या क्या अलग-अलग फीचर्स है उसके अंदर या क्या कम फीचर्स हैं उसके अंदर। SEO प्रीमियम जो प्लगइन है, प्रीमियम के यहां पर सीधा सा मतलब पेड वाली जो प्लगइन है उससे रिलेटेड है। तो एक चीज मैं आपको स्टार्टिंग में ही क्लियर कर दूं, देखो अगर आप बिगिनर हो तो आपको Premium Plugin की तरफ जाने की कोई जरूरत नहीं है। आपका 80 टू 85% जो वर्क है ना, 80 टू 85% वो आपका Free प्लगइन से बड़ी आसानी से हो जाएगा। आपको Premium Plugin की तरफ जाने की बिल्कुल जरूरत नहीं। अगर आपकी Website बहुत बड़ी है, आपकी Website पे लेट से आपकी Website पे 500 पेजेस, आप बहुत सारे ब्लॉग्स जो है वो डाल रहे हो, इन that particular case आप Premium Plugin की तरफ जाओ। लेकिन अगर आप शुरुआत कर रहे हो, चीजों को सीख रहे हो, तो मैं आपको बिल्कुल नहीं रिकमेंड करूंगा कि आप Premium Plugin की तरफ जाओ। अब मैं आपको सबसे पहले जो डिफरेंसेस हैं उनको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूं कि Premium Plugin में आपको फीचर्स जो दूसरे हैं वो कौन से मिलते हैं, ताकि आपको स्टार्टिंग से ये चीजें क्लियर हो जाएं कि फीचर्स में क्या डिफरेंस है। सबसे पहला जो फीचर है वो ये है कि Free प्लगइन में आप जो है फोकस कीवर्ड को केवल सिंगल जो फोकस कीवर्ड है उसको आप यूज कर सकते हैं। वहीं पर अगर मैं प्रीमियम या Paid प्लगइन की बात करूं तो यहां पर आप मल्टीपल जो फोकस कीवर्ड्स हैं वो आप यूज कर सकते हैं। तो जब आप SEO प्लगइन को यूज कर रहे होंगे तो आप देखेंगे यहां पर जैसे आपको दिख रहा होगा फोकस कीवर्ड को यूज करने का आपको ऑप्शन दिखता है। तो Free प्लगइन में आप केवल एक ही फोकस कीवर्ड जो है उसको यूज कर सकते हैं। फोकस कीवर्ड इज बेसिकली कि आप अपने पेज को किस कीवर्ड के अराउंड जो है वो ऑप्टिमाइज करना चाहते हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि आपने कोई फोकस कीवर्ड सेलेक्ट कर लिया, लेट से आपका ये प्राइमरी कीवर्ड है आईआईटी कोचिंग इन दिल्ली, मैं मान के चल रहा हूं, ये केवल एग्जांपल है, मान के चलते हैं ये आपका एक प्राइमरी कीवर्ड है। तो हो सकता है इसके कुछ वेरिएशंस भी हो, ठीक है, जिनको आप यूज करना चाह रहे हो या वेरिएशन वाले जो क्वेरीज हैं, कीवर्ड्स हैं, उनको आप यूज करना चाह रहे हो अपने पेज के अंदर। तो आप अपने पेज को इसके वेरिएशन की भी अगर हम बात कर लें तो तीन चार कीवर्ड्स के ऊपर अगर आप अपने पेज को रैंक करना चाह रहे हैं तो वो आप यहां पर फोकस कीवर्ड अपना मेंशन करते हैं ताकि उसी के अकॉर्डिंग आपको ये सजेशंस वगैरह प्रोवाइड करके दे Yoast Plugin, ठीक है, आपके ऑन पेज में आपकी हेल्प करे। तो वो फीचर आपको मिल जाता है प्रीमियम वाले प्लेटफॉर्म के अंदर। Free वाले प्लेटफॉर्म के अंदर आप केवल एक ही फोकस कीवर्ड को यूज कर सकते हैं। फाइन, अब आगे बढ़ते हैं। जो सेकेंड ऑप्शन है वो है ऑर्फन कंटेंट का। सबसे पहले ये समझो ऑर्फन कंटेंट का क्या मतलब होता है। देखो, अगर आपकी ये Website है और इसके ऊपर आपने कुछ कंटेंट लिखा, आपने कुछ ब्लॉग किया, ठीक है, अब ये वाला ब्लॉग जो है, लेट से हमारी Website थी ए डॉट कॉम स्लैश और जो हमारा ब्लॉग था कोई ये था व्हाट इज Digital Marketing, इसके ऊपर मैंने कुछ कंटेंट लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब इसका एक पेज होगा, ये एक ब्लॉग है तो इसका एक पेज आपकी Website पे बन जाएगा या ब्लॉग के ऊपर बन जाएगा। तो अब ये पेज अगर दूसरे आपकी Website के ऊपर जो डिफरेंट पेजेस हैं, ठीक है, उनसे कहीं भी इस पेज को लिंक नहीं मिल रहा है, मतलब इन पेजेस पे इस पेज का कहीं भी लिंक नहीं मेंशन्ड है, तो ये एक तरीके से आपका ऑर्फेंड कंटेंट हो गया, ठीक है, एक तरीके से ऑर्फेंड कंटेंट हो जाता है। तो इस टाइप के जो कंटेंट है, अगर आपकी Website के ऊपर कोई इस टाइप का कंटेंट प्रेजेंट होता है तो उसकी एनालिसिस करने में आपको हेल्प करता है योस्ट का प्लगइन। कौन सा वाला भाई? पेड वाला प्लगइन। तो एक तरीके से हम लोग इसको कह सकते हैं कि जो हमारी इंटरनल लिंकिंग है, ये क्या है? जब मैं लिंक्स की बात कर रहा हूं, आप ही के Website के दूसरे पेजेस के लिंक्स की बात कर रहा हूं, तो इंटरनल लिंकिंग ही तो हुई, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि Yoast Plugin के जो पेड वाला वर्जन है, इसमें हम लोगों को इंटरनल लिंकिंग के एनालिसिस और इंटरनल लिंकिंग की स्ट्रैटेजी बेहतर तरीके से इंप्लीमेंट करने का जो ऑप्शन है वो मिल जाता है। तो ये बात तो सही है, Yoast Plugin के अंदर एक दो फीचर्स ऐसी जरूर हैं जो काफी दमदार हैं और उनमें से एक फीचर है हमारी इंटरनल लिंकिंग की, ठीक है। तो ऑर्फेंड कंटेंट को मैनेज करने में ये हमारी हेल्प करता है, बट ये काम जो है वो आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं। और ये तो आप जब कंटेंट लिखें ना तभी इस चीज का ध्यान रखें कि ये वाला जो मैंने पेज बनाया हुआ है इसको कहीं ना कहीं मैंने इंटरनल लिंक जो है वो दिया हुआ या नहीं दिया हुआ। तो ये अगर आपको SEO की बेसिक्स पता है, जो मेरी SEO की पूरी प्लेलिस्ट अगर आप उसको 100% फॉलो कर लेंगे ना, ट्रस्ट मी बहुत स्ट्रांग हो जाएगा आपका SEO। तो वहां पर मैंने इंटरनल लिंकिंग की स्ट्रैटेजी की भी बात करी, तो ये आपसे गलती होगी नहीं। अगर आपको पहले से SEO के बारे में थोड़ा पता है तो जब आप इस पेज का कंटेंट लिख रहे होंगे तो उसी वक्त आप इस चीज का ध्यान रखेंगे कि इस पेज का कहीं लिंक मैंने मेंशन किया हुआ है या नहीं।
तो अगर वो छूट गया है तब तो वो ऑर्फेंड कंटेंट में आएगा, अदरवाइज तो वो ऑर्फेंड कंटेंट में नहीं आएगा। आगे बढ़ते हैं हम, और जो थर्ड फीचर हमें Premium Plugin देता है that is actually redirecting the old URLs to new ones, ठीक है। तो कुछ ऑटोमेटिक रीडायरेक्शंस की भी आपको ये फीचर्स प्रोवाइड कर देता है। तो ऐसी बहुत सारी features with regards to redirection भी ये आपको प्रोवाइड करके देता है। अब रीडायरेक्शन के लिए बहुत सारी दूसरी प्लगइन्स भी हैं, पेड भी हैं और Free भी हैं, जिनको भी आप यूज कर सकते हो। तो इसलिए मैं कह रहा हूं आपसे कि आपको स्टार्टिंग में इसकी जरूरत नहीं है कि भाई इसके बिना आप तो रीडायरेक्शन ही नहीं होगा, ऐसा तो नहीं होने वाला है। बट हाँ ठीक है, वैसे अगर योस्ट की Premium Plugin आप ले लेते हैं तो एक ही प्लगइन के अंदर सारा काम हो जाता है, बट वो बिगिनर के लिए नहीं है, है ना। तो रीडायरेक्शन की भी जो समस्या है वो आपकी दूसरी प्लगइन्स की हेल्प से सॉल्व हो जाएगी, तो उसके लिए केवल प्रीमियम लेने की जरूरत है नहीं। उसके बाद Yoast SEO Premium also enables you to create regex redirect. Regex redirect का मतलब आप समझते हैं, मतलब एक एग्जांपल के तौर पे अगर मैं बताऊं, मैं आपसे ये कह रहा हूं कि मेरे उन सभी यूआरएल्स को रीडायरेक्ट कर दो जिनके अंदर एंड आ रहा है। एक एग्जांपल ले रहा हूं मैं केवल, मेरे सब उन यूआरएल्स को एक दूसरे पेज के ऊपर रीडायरेक्ट कर दो जिनके अंदर न्यू आ रहा है। मेरे उन सभी पेजेस को दूसरे एक स्पेसिफिक पेज के ऊपर रिडायरेक्ट कर दो, 301 रिडायरेक्शन कर दो या 302, ये सब हम मेंशन कर सकते हैं उसमें, जिनमें जिन पेजेस में Digital Marketing आ रहा है, जिन पेजेस के यूआरएल में Digital Marketing आ रहा है, उन सभी पेजेस को हमारे इस होम पेज पे रिडायरेक्ट कर दो। तो इस टाइप की जो कंडीशंस होती है ना, वो सारी कंडीशंस हमारे रेजेक्स की हेल्प से होती है। बट ये ऐसा नहीं कि ये सारी चीजें आपको रोज करनी होंगी। तो जैसा मैंने बताया रिडायरेक्शन के लिए अलग प्लगइन्स होती है, तो उससे आपका काम हो जाएगा। इंटरनल लिंकिंग के सजेशंस मैं बता रहा था ना आपको कि कुछ फीचर्स ऐसी हैं जो काफी पावरफुल हैं, उनमें से मेरी एक बहुत ही फेवरेट फीचर है योस्ट प्रीमियम के अंदर, which is internal linking का सजेशन। तो आपके इस पेज को कहां-कहां से इंटरनल लिंक मिलना चाहिए, उससे रिलेटेड वो सजेशंस और इनसाइट्स आपको देता रहता है, पावरफुल इनसाइट्स देता रहता है। बट ये काम थोड़ा सा आपको मैनुअली करना पड़ेगा, that's it, ठीक है। तो इस पॉइंट से भी मैं ये नहीं कहूंगा कि Yoast Plugin का जो प्रीमियम वर्जन है वो आपके लिए मस्ट हो जाता है। बट अगर आप 5-10 ब्लॉग रोज लिख रहे हैं, आपकी Website के ऊपर रोज इतना कंटेंट जा रहा है, 400-500 ब्लॉग्स हैं, बहुत सारा कंटेंट है, बहुत सारे पेजेस बन गए, तब मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूं एक बार कि प्रीमियम की तरफ जाओ, आपका काम थोड़ा सा आसान हो जाएगा। सोशल प्रीव्यू फीचर, अगर आपका जो पेज है वो कहीं शेयर किया जाता है, ठीक है, तो उसका प्रीव्यू किस तरीके से आएगा, तो वो सारी चीजें आपको Yoast Plugin की हेल्प से पता चल जाएंगी पेड वाले से, ठीक है। Free access to Yoast academy, तो योस्ट की भी अपनी SEO की पूरी एकेडमी है जिसका आपको एक्सेस मिल जाएगा अगर आप Paid Plugin जो है वो लेते हैं। एट्थ जो पॉइंट है, you can use the premium readability analysis. देखो होता क्या है, जब आप अपना ब्लॉग लिखते हैं और अगर किसी ने योस्ट यूज किया होगा तो वो उसने इस फीचर को जरूर यूज किया होगा और एक काफी इंटरेस्टिंग फीचर होता है। तो जैसे आपने ये कंटेंट लिखा अपने Website के ऊपर, एक ब्लॉग लिखा, ठीक है, और इसके अंदर बहुत सारा कंटेंट है, तो ये कंटेंट SEO फ्रेंडली है या नहीं, ये आपको Yoast Plugin बता देती है कुछ जो है सिग्नल्स के थ्रू। जैसे रेड सिग्नल आपको दिखता है, येलो सिग्नल दिखता है आपको, है ना, रेड सिग्नल दिखता है हमें, येलो सिग्नल दिखता है। ऐसे अगर मैं रेड यहाँ पर बना दूं और उसके बाद अगर येलो की मैं बात करूं, रेड सिग्नल दिखता है आपको, येलो सिग्नल दिखता है आपको, ग्रीन सिग्नल दिखता है। तो कुछ बेसिस पर ये एनालिसिस करता है कि आपका जो कंटेंट है उसमें कीवर्ड फोकस कीवर्ड कहाँ कहाँ है, कहीं कहीं पर बहुत ज़्यादा फोकस कीवर्ड तो नहीं है, आपका टाइटल प्रॉपर है या नहीं है, आपका डिस्क्रिप्शन जो है वो प्रॉपर है नहीं है या नहीं है, आपके ऑल टेक्स्ट जो है वो प्रॉपर है या नहीं। तो ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स के बेसिस पर ये कुछ रीडेबिलिटी एनालिसिस करता है। अब जब मैं प्रीमियम की बात करता हूं तो ये एनालिसिस थोड़ी सी और स्ट्रांग हो जाती है, बट अगेन मेजर चीजें Free वाला जो हमारा प्लगइन है वो जो है वो कवर कर लेता है, तो हमें उसके लिए जरूरत नहीं कि अगर दो चार फैक्टर्स और हैं तो उनके लिए हम प्रीमियम जो प्लगइन है उसको लें। अभी आज के टाइम में अगर मैं बात करूं तो और भी बहुत सारी प्लगइन्स आ गई जिनको मैं आगे बात करूंगा, बट क्योंकि योस्ट इतनी ज़्यादा यूज होने वाली प्लगइन है, आज के टाइम में भी बहुत सारे लोग Yoast Plugin के ऊपर ही डिपेंडेंट हैं। और ऐसा नहीं है, मैंने भी बहुत सारे वेबसाइट्स और वेब पेजेस को ऑप्टिमाइज किया है with the help of Yoast plugin only. तो कोई ऐसी चीज़ नहीं कि Yoast Plugin के कंपैरिजन में अगर बहुत सारी दूसरी प्लगइन्स आ गई तो अब हम Yoast Plugin को छोड़ दें और उसमें वो बात नहीं रही, ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखो, जब कोई दूसरी प्लगइन आती है, दूसरा प्रोडक्ट आता है, तो जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट होते हैं उसमें कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट करके दूसरे लोग लाते हैं ताकि वही उनकी यूएसपी बन सके, बिल्कुल ऐसा है। बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप Yoast Plugin को भी यूज करें और दूसरी जो प्लगइन्स हैं उनको भी यूज करें। उसके बाद आपको जो भी ईजी लगे प्लगइन यूज करने में उसको आप यूज कर सकते हैं। ये प्लगइन कोई आपको SEO करके नहीं देगी, इस बात को समझिए। प्लगइन आपको SEO करके नहीं देती है, प्लगइन आपको जो है SEO के एलिमेंट्स जो हैं वो एंटर करने को देगी। जैसे अगर आपको टाइटल मेंशन करना है तो ये प्लगइन हेल्प करेगी, ऑटोमेटिकली वो टाइटल नहीं लिख देगी। अगर आपको डिस्क्रिप्शन मेंशन करना है तो डिस्क्रिप्शन लिखने में आपकी हेल्प करेगी, ऐसा नहीं कि ऑटोमेटिकली वो लिख देगी। तो कोई भी प्लगइन ऑटोमेटिकली नहीं करती है, जैसे कुछ चीजें ऑटोमेटिकली कर देती है, जैसे अगर स्कीमा मार्कअप लगाना है तो वो ऑटोमेटिकली लग जाएगा प्लगइन के थ्रू, बट वो इतना बड़ा मुद्दा है नहीं कि उसको हमें ऑटोमेटिक लगाना है या नहीं लगाना है। तो अभी मुझे ये समझ में आ रहा है कि आप लोगों को एक डिफरेंस समझ में आ गया होगा, जो मैंने सबसे स्टार्टिंग में एक कंक्लूजन लिखा हुआ है कि अगर आप बिगिनर हैं, ठीक है, तो आपको योस्ट की जो Free प्लगइन है उसकी तरफ ही जाना चाहिए, प्रीमियम की आपको कोई जरूरत नहीं है। तो आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोगों ने बेसिक समझ लिया। अब आगे आने वाले वीडियोस में हम लोग इंस्टॉलेशन और प्रैक्टिकली देखेंगे क्या-क्या फीचर्स हमें मिलती हैं और किस तरीके से हम लोग Yoast Plugin को यूज कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.